आज हमारे पास है वीवा वाई 75 5G स्मार्टफॉन हम फालतू बात नहीं करेंगे इसकी अन्बॉक्सिंग अभी होगी क्योंकि इसके सतरंगी रंगों की मोज भी तो दिलानी है आपको चलो जल्दी से अन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले हम इसका रैप उतारते हैं ये उतार दिया हमने रैप ये सील ब्रेक कर दी खुल जा भई हाँ ये उपर से भी वाइट है और अंदर से भी वाइट है लगता इसके अंदर और उजाला होगा इसको निकालते हैं इसके अंदर I think case होगा हाँ case है love letters है ये वीवो ने मुझे प्यार भेजा है case काफी अच्छा है तो ये रहा अपना smartphone औरे भाई रुको साइट पे रखता हूँ box में देखते हैं और क्या कुछ हाया इसके अंदर आपको मिलेगा 18V का fast charger type C cable और thank you वीवो इसके साथ earphone provide करने के लिए जो की आजकल बहुत कम देखने को मिलते हैं और ये बात मैं सच बता रहा हूँ वीवो के earphones की अवाज बहुत तगड़ी होती है इसके और नीचे दे रखा है seam ejector tool चलो ये तो होगया box content अब आने वाला है आपको मजा क्यूंकि आप इसकी पनी फढ़ने वाले हैं चलो इसका screen guard भी उतारते हैं उतर रही है उतर रही है? नहीं उतर रही जिसमें आप एक टीवी तक का memory card भी लगा सकते हो राइट साइड में volume rockers और उसके नीचे power button है with fingerprint sensor और नीचे की तरफ 3.5mm jack, microphone, type-c वाला port और speaker grill ये सब आपको मिल जाती है वो भी boxy design के साथ यार देखने में कितना पदला लग रहा है यार और पीछे की तरफ triple camera setup देखने को मिलता है क्या आप इसकी back पर चमकीले रंग बिरंगे रंग देख रहे हो दोस्तों इसकी back polycarbonate से बनी हुई है जो की दिखने में बहुती cool लग रही है और सच पताना क्या आपकी आँखों को इसे देखने से आनंद मिला इसका size देखकर लगता नहीं है कि यह इतना हलका होगा only 188 gram पकडने में यह definitely काफी premium feel हो रहा है और guys इस polycarbonate पर कोई भी fingerprints नहीं दिखते और इसको different angle पर देखने से multiple color नजर आते हैं ऐसा लगता है कि जैसे यह glass हो दोसद वीवो का Y75 5G आपको two color variant में देखने को मिलेगा glowing black sea and star light black और guys इसका यह camera bump देखो जिसके around बहुती beautiful ring दे रखी है जिसे चाहे जितना मर्जी देखते रहों मन नहीं भर रहा इधरा भाई इसको गाल पर touch करें आप यह camera man के सब यह होगा बताओ भाईयो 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 इसे गाल पर touch करने से smooth wheel हो रहा है या नहीं हो रहा है जो और से बोला ऐसे नहीं बता चलता चलो इसको power on करते है और guys इसकी कमरिया की thickness है 8.25 mm और इसे देखने से मुझे cat याद आई मिलनी नहीं आपको fingerprint sensor का भी दिखा देता हो response single touch में ये unlock होगा देख रहे हो काफी fast है दोसो इसमें 6.58 inches का full HD plus resolution display है with traditional drop down notch तो guys जैसे कि मैंने यहाँ पर video play की हुई है इसके colors देखने में भी काफी sharp है video quality भी काफी अच्छी है मुझे तो देखने में काफी अच्छा लगा overall इसकी पूरी display की बात करें तो ये decent है और guys ये blue light से भी आपकी आँखों को बजाएगा चलो आप इसके camera बनाते है view को तो आपको पता ही है camera कैसे होते है एक number होते है guys इसके पीछे आपको triple AI cameras का setup दिखेगा जिसमें main camera है 50 megapixel 2 megapixel bouquet camera और macro camera भी आपको 2 megapixel का मिलेगा आप screen पर कुछ photo का sample देख रहे हो दोस्तों इसमें है all new powerful sensor जो की ज़ादा detail capture करता है जिससे मिलती है sharp image दोस्तों portrait bouquet algorithm की मदद से आपको मिलती है sharper photos with richer contrast दोस्तों इसमें आपको AI face beauty के भी काफी option देखने को मिल जाएंगे और इसका macro camera object को 4 cm से capture कर सकता है और अगर front camera की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 16 megapixel AI extreme night selfie जो की night selfies को next level तक लेकर जाता है इसका AI extreme night algorithm देता है more details and richer contrast और noise को भी reduce करता है overall दोनों cameras की बात करें तो दोनों cameras में आपको super night mode देखने को मिल जाएगा optimized with noise reduction algorithm जिससे काफी expressive image देखने को मिल जाती है गुर्णूर अपनी थूथ की photo दिखाओ अब तू भी अपनी थूथ की photo दिखाओ camera उस तरफ करना है क्या आल हो गया उसका बैसकर बैसकर बहुत असली है गाइस इसमें dual view video भी है जो कि दोनों तरफ से simultaneously record करेगा अब बढ़ते हैं इसके software की और दोस्तो software की बात करें तो इसमें है fun touch os 12 जो की android 12 पर run करता है और यह सब आपको out of the box मिलेगा latest os देता है आपको neat and clean design and simple touch control जिसमें है eye friendly natural layout और अगर इसके processor की बात करें दोस्तों इसका power किया गया है 7 nanometer Dimensity 700 5G जो की 5G technology पर based है with 2.2 GHz clock speed इस variant में 8 GB RAM और 128 GB storage देखने को मिलेगी और इसकी RAM को आप extend भी कर सकते है जिससे आपका app opening experience काफी smooth हो जाएगा और अगर इसकी connectivity की बात करें तो इसमें आपको dual mode 5G देखने को मिल जाएगा जो की 4G से 10 गुना जादा faster है क्योंकि इसमें millimeter technology यूज की गई है जिससे आपको minimal latency देखने को मिलती है इसके चारों तरफ 5G antennas दिये गए है जिससे कोई भी 5G network चल सकता है और कहीं भी चल सकता है बाकी कोई टेंशन लेने की बात नहीं है एक बार फुली चार्ज कर लो पूरा दिन मजे से चलाओ और गाइस इसके प्रसेसर में भी अल्टरा सेविंग टेखनोलजी का यूज किया गया है जो कि बैटरी को जल्दी से ड्रेन नहीं करेगा चलो BGMI टेस्ट किया जाए ओके तो मैंने उपन कर लिया है ओके तो गाइस मुझे तो ऐसा कुछ लैग वैग नजर नहीं आ रहा है यह गया यह गया अरे अरे मैं ही मर गया गाइस मुझे तो कोई लैग नहीं महसूस हो रहा है मुझे तो खेलने में काफी मज़ा आ रहा है मुझे यह देखकर अच्छा लगा कि इसका प्रोसेसर काफी हैवी गेम्स को भी स्मूदली रन कर रहा है तो कैसा लगा आपको गेमपले और इसमें दूसरा फीचर है अल्टरा गेम मोड जो कि देता है sensory game experience यानि कि यह instantly switch कर लेता है between power saving, balanced and performance mode के बीच तो guys अगर overall मैं इस phone की बात करूँ तो मुझे तो यह काफी अच्छा लगा और यह decent performance भी आपको देगा तो आप definitely इसे consider का सकते हो और मुझे नीचे comment में बताइए कि आपको यह कैसा लगा तो यह थी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी तो share ठोक दो अगर नहीं अच्छी लगी है तो अगली वीडियो का वेट करो चैनल को सब्सक्राइब करकर रखो यार तो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में महाकाल क्या शिर्वास से तो बिनकाली दिये ओके बाए